प्रहा टाइम्स की नूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें पिछले चार महीने में कुरोना महमारी के चलते लोग घरों में कैद है और टोरेंट पावर बिना रेडिंग लिए बिलों को बड़ी तेजी से घरगर पहुचाने में लगी है सिकायत करता का कहना है बिना रेडिंग लिए अचानक बिल भेजना ये कितना सही है और कितना गलत है इस पर Torrent Power को विचार विवर्स करना चाहिए मुम्रा सहर अमीरों की सहर नहीं है गरीबों का सहर है यहां 80% गरीब तपके के लोग रहते हैं इसलिए सोस समझ कर बिल भेजे ताकि लोग बिल भर सकें अब बात करते हैं किस्मत कालोनी की किस्मत कालोनी जो की अमृत नगर से ल लोगों ने टोरेंट पावर से सिकायत की यहां तक नईम नजीर खान ने भी सिकायत की थी उसके बाद करमचारी टोरेंट पावर हरकत में आए और किसमत कालोनी पहुचे पहले तो कई घंटे उन्हें पता ही नहीं लगे कि आखिर केबल बलाश्ट किधर है किधर जो है केबल फॉल्ट है आखिर केबल कौन सा है कहां गया है बाद में मसीन दौारा खुदाई कर रहे थे केबल निकाल कर दूसरी केबल डालने के लिए लग भक शाम के साथ बज रहे थे तभी जिस केबल को निकालने की कोशिश कर रहे थे अरफात उर्फ साथ जो करमचारी टोरेंट पावर के हैं उन्हें ये नहीं पता था कि ये लाइन चालू है या बंद है इसी दोरान मसीन जैसे ही केबल को टच हुआ एक जोर की आवाज आई और टोरेंट पावर के करमचारी बुरी तरह जुलस गया अब सवाल उठता है कैसे कैसे करमचारियों को टोरेंट पावर ने र जगा है किसमात कालोनी जहां पर कल साम साथ बजे केबल भलाश्ट हुआ और टोरेंट पावर का करमचारी बुरी तरह जुलस गया फिर किसी तरह जख्मी करमचारी को पहले रहमानिया होस्पिटल ले गए बाद में बिलाल होस्पिटल में एडमिट किया गया जहां उसकी कि लिए जला चल रहा है अब बाद यह सामने निकल कर आ रही है जाने दीजिए ये टोरնपावर का करमचारी जला है लेकिन कैसे जाने दिया जाए क्या उइनस नहीं नहीं है अगर यही एक आम इनसान झाला होता तो टोरेंट पावर की खेर नहीं कहते और आज एक लिए को कहते हैं दबा दिया जाए कैसे हो सकता है अब हम आपको सुनाते हैं मिराज खान जो की नदर सेवक है उनके ही घर के बगल में यह घटना घटी है क्या उन्होंने देखा है पहले आप सुनिये बात तो यह जानकरी यह कि तीन दिन से जो है घर के अंदर एक फेस नहीं तो टोर्रेंट ओले कमलेंट यह इंता तो कल टोरेंट वाला शाम के यह और आने के बाद हो असे ऊंघ है और अध्र घर हगह और बमाजू कि sour re под्यृमि ऐख साहिए और बहुत है TV कल सूबा मैं मैं आदमी वेच के मैं परन माले लेख सूबा में और आत्मी आके देखा पेले घर में आया था फेसी चेक रहा तो उस ने देखा कि एक फेसी थीठा तो चेक करके देखा तो तो से पूंस्का आ'Mत्पटे करते हूं, जहेए लगर चेक करनेए तो में ब्री AIDS घंटे तक भी है वो ठीकिक नहीं हो Пाया गये यह पूरा जो है केबल बादलना पड़ेगा और हमको उसके लिए ब्रेकर लगेगा ब्रेकर से जो है पुरा तोड़ना पड़ेगा और थोड़के जो है पूरा केबल चेंज करना पड़ेगा तो हम लोगों ने बुला जो करना करो क्यों कि घर में लाइट नहीं है बाजू के कर मारा और वो चालू लाइन थी और चालू लाइन में ब्लास्ट हुआ उसका मूँ आक वाग सब ने खाली और फेज जो है पूरा जग गई यहां पर जब से सिमिन का काम हुआ है ना कुछ केवल का कुछ जरुवत ही नी थी काम की और तीन-चार केवल गए वे थैंदा और व प्रेकर से वो सिमिन को तोड़के और मैं केवल भार दिकाल लूँगा और दूसरा केवल लाद दूँगा अब उसको यह नहीं मालूमता कि नीशे दो तिन केवल और फुदेव है यह लंग सब किंदे कितने बजे की घटना है यह लंग पक मेरे खाल से साथ दी घटना है सा तो आपने सुना क्या कहा मेराज खान ने लेकिन इस मामले में जब हमने टोरेंट पावर के अधिकारियों वह कर्मचारियों से पूछ ताच की तो उन लोगों ने कुछ भी बताने से इंकार किया उन्हें कुछ पता ही नहीं है ऐसा वो कह रहे हैं उनका एक कर्मचारी जु कुछ नहीं बता रहे हैं हॉस्पिटल में एडमिट है ये कल साम साथ मुझे की घटना है जो किसमत कालोनी में घटी है हमने आपको वो केबल भी दिखाया है जिस पर काम चल रहा था और घटना के बाद आनन पानन में हॉस्पिटल में लेके भागे हैं और इसी के साथ आज निती से जुड़ी होई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहाय टाइम्स